छानना या फिल्टर करना। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने अनुमान लगाया है कि भारत में हर साल एक लाख से ज़्यादा लोग पानी से संबंधित बीमारियों से मरते हैं। ये बीमारियाँ दूषित पानी पीने की वजह से होती हैं। पानी में पाई जाने वाली अशुद्धियाँ इस पर निर्भर करती हैं कि पानी कहाँ से आ रहा है। इनमें से कुछ अशुद्धियाँ हैं भौतिक अशुद्धियाँ, रेत या मिट्टी के छोटे कण, यहाँ तक कि जानवरों व इंसानों के अपशिष्ट भी, जो कि पानी में निलंबित रहकर उसे मटमैला बना देती हैं। रासायनिक अशुद्धियाँ, कैल्शियम और मैग्नीशियम के पानी में घुले लवण जो कि पानी को कठोर बना देती हैं, और सूक्ष्म जीव, ये छोटे रोगाणु हैं जो कि पानी को दूषित कर देती हैं। सैल्मोनेला, ई कोलाई, राइनो विषाणु आदि सूक्ष्म जीव के उदाहरण हैं। पानी में मौजूद ये सूक्ष्म जीव दस्त, पेट दर्द और यहाँ तक कि कुछ मामलों में मौत का कारण भी बन सकती हैं। भौतिक और रासायनिक अशुद्धियों को दूर करने के लिए हम छानना प्रक्रिया का इस्तेमाल करते हैं। छानना एक तरल से ठोस को अलग करने की प्रक्रिया है। इस प्रक्रिया में एक ऐसे माध्यम का इस्तेमाल किया जाता है जिसके द्वारा केवल तरल बाहर निकल आ सकता है। इस प्रक्रिया को समझने के लिए हम एक साधारण पानी फिल्टर का निर्माण कर रहे हैं। आपको ज़रूरत है पानी की एक लीटर की एक बोतल, रुई, चारकोल, लकड़ी का कोयला जो है, बारीक और मोटी बालू। फिल्टर तैयार करने के लिए बोतल के तिले को काट दें। बोतल के मुंह को रुई से बंद कर दें। चारकोल, रेत और बालू को अच्छी तरह से धो लें ताकि उनमें से धूल निकल जाए। बोतल को उल्टा कर लें और फिर परत बनाने की प्रक्रिया शुरू करें। परत बनाने की शुरुआत चारकोल से करते हैं जो कि पानी की रासायनिक अशुद्धियों को अवशोषित कर लेगा। हमें इसे आखिरी परत बनाना चाहिए ताकि रुई के पहले पानी इसमें से होकर गुजरे। अब रेत की परत बिछाएं। रेत बारीक भौतिक अशुद्धियों को रोक लेती है। बड़ी भौतिक अशुद्धियों को रोकने के लिए रेत के ऊपर बारीक बालू की परत बिछाएं और उससे भी बड़ी अशुद्धियों को रोकने के लिए उसके ऊपर मोटी बालू की परत बिछाएं। एक बार ये सभी परत बिछ जाएं तो सबसे ऊपर वाली परत पर हल्का दबाव डालकर उन्हें अच्छे से सेट कर लें। अब हमारा फिल्टर इस्तेमाल के लिए तैयार है।
अब इसे पानी की एक नांद में रख दें और इसमें से अशुद्ध पानी के एक नमूने को गुजारें। परतों के माध्यम से पानी छनता जाएगा, बड़ी अशुद्धियाँ बालू में सोख ली जाएँगी, छोटी अशुद्धियाँ रेत में रह जाएँगी और पानी में घुले अन्य रासायनिक लवण चारकोल में अवशोषित हो जाएँगे। रुई धूल के कणों को अलग कर देगी और यदि तेल की थोड़ी सी भी मात्रा पानी में मौजूद हो तो उसे भी सोख लेगी। फिल्टर हुआ पानी नान में इकट्ठा हो जाता है। सवाल जवाब। तो क्या अब हम इस पानी को पी सकते हैं? नहीं। याद रखें कि इस फिल्टर ने केवल भौतिक व रासायनिक अशुद्धियों को हटाया है। सूक्ष्म जीव अभी भी बने हुए हैं और ये दस्त या उससे भी ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकते हैं। यदि मैं फिल्टर में परतों के क्रम को बदल दूं तो क्या होगा? यदि आप क्रम को बदल देते हैं तो हो सकता है कि पानी को उतनी कुशलता से फिल्टर नहीं किया जा सकता।